सब्सक्राइब नमसकार दोस्तों मेरा नाम है समयर आप देखरें हमारे यूटीब चनल टेक्निकल समयर दोस्तों आज हम इसी के बारे में बात करेंगे, आप ये वीडियो पूरा देखें और ध्यान से देखें, आज मैं आपको बताऊंगा किस तरह इसको आप घर पर ही आसानी से ठीक है, दोस्तों सबसे पहले हम वासी मशीन का पीछ अगर डखकन अटाएंगे, डखकन अटाने के बाद ड्रैन कि ये बेल्ट हटा लेंगे, और बेल्ट हटाने के बाद दोस्तों इसमें इस तरह हम इसको खोल लेंगे, गुमाने पर ये खोल जागा, तूडिया होती है इसमें, दोस्तों कई मशीनों में इसमें पेच भी कसे होते हैं, ब्लोक होते हैं, और इस तरह स्प्रेंग होती है, दोस्तों कई पर होता क्या है कि इसमें खार आ जाता है और खार आने के कारण यह उंचा नीचा हो जाता है जिससे आपका continue पानी निकलता रहता है और दोस्तों कई पर जो पानी नहीं निकलता है उसके कारण क्या होता है इसमें आपके जो कच्रा बहुत जाद आ जाता है और वो इतना कचर आ जाता है कि बिल्कुल जाम हो जाता है ये बैलून और इसकी वज़े से आपका जो पानी है वो ड्रेन का पानी नहीं हो पाता और इस तरह आप इसको साफ कर लें किसी पेचकस वगेरा से और अच्छे तरह साफ करें जो खार वगेरा इस पे बिल्कुल ना रहे हैं और दोस्तों फिर इसको आप स्प्रिंग लगा कर वाप पिस सेट कर दें अगर आपका बैलून खराब दे तो आप नए भी चेंज कर सकते हैं नए चेंज करने के लिए आपको ये परचेश करके लाना पड़ेगा आपका लगवक डेड़ से रोपे के आसपास आपको और दोस्तों केईों में ये पेचोक होता है और के बार क्या होता है कि ष्प्रिंग विगल जाती है इसलिए आपके ड्रेन से पानी निकलता रहता है दोस्तों आप इस तरह इसको लगा देंगे और फिर आपका ए हूपर्स ठीक तरीके से काम करने लग जाएगा दोस्तों आप इसमें देख सकते हैं नया बैलून है आप इसको भी लगा सकते हैं तो दोस्तों आपको समझे मागया हो किस तरह हम इसको ठीक कर सकते हैं अगर आपको कोई सवाल है तो कमेंटर में पूँच सकते हैं मैं आपको जवाब देने की पूरी कोशिस करूँगा अगर आप चैनल पर पहली बार आएं तो चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें, शेर करें फिर मिलते हैं किसी नई वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई